जो एप्पल कंपनी के हमारे मालिक हैं। तब तक आप जो है उस चीज़ को सीख सकते हैं और उसको सीखने के लिए आपको फुल्लिश रहना पड़ेगा। मतलब कि आपको सामने वाले को ये नहीं बताना बताना चाहिए या ये नहीं चाहिए होना चाहिए, देना चाहिए कि आप उस चीज़ को जानते हैं। अगर उसको लग गया कि आप इस चीज़ को जानते हैं तो वो कभी भी आपको कोई भी अपनी चीज़ बताने के लिए बताएगा नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कुछ सीखना है, कुछ समझना है तो अपने आप को भूखा रखना पड़ेगा। जब तक आप भूखे नहीं होंगे तब तक आपको कुछ चीज़ मिलने वाली नहीं है। तो उनका यही यही कहना था कि जब तक हम किसी चीज़ जब तक हम किसी चीज़ के लिए हम भूखे नहीं होंगे, बिल्कुल उसके लिए मर नहीं जाएंगे, मरने वाले नहीं होंगे, तब तक वो चीज़ हमको नहीं मिलने वाली है। तो ये हमारे लाइफ में कैसे फिट होता है? ये हमारे लाइफ में इस तरीके से फिट होता है कि जैसे हम ही आपको कुछ बता रहे हैं या आप भी कभी किसी से कुछ बात कर रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं, तो उसके सामने ऐसा ट्रीट होना पड़ेगा कि आपको कुछ भी नहीं आता है, आप उसके बारे में बिल्कुल अननोन हैं, तभी वो आपको चीज़ें बता सकता है। इसी प्रकार से एक और चीज़ें होती हैं, जैसे एक बोला गया कि अगर हम ग्लास में दूध रख देते हैं, दूध भरा हुआ ग्लास है, ठीक है, आपसे बोला जाए कि इसमें पानी डालो, नहीं, अगर आपके सामने एक ग्लास है उसमें पानी भरा हुआ है, अगर आपसे बोला जाए कि इसमें दूध डालो या कुछ भी डालो, तो उस भरे हुए ग्लास में आप दूध डाल सकते हैं क्या? तो दूध डालने के लिए उस ग्लास को खाली होना पड़ेगा। जब तक वो ग्लास खाली नहीं होगा तब तक आप उसमें दूध या कुछ भी नहीं डाल सकते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि कोई भी चीज़ पाने के लिए, कोई भी चीज़ पाने के लिए आपको भूखा होना पड़ेगा और साथ में थोड़ा सा बेवकूफ़ भी बनना पड़ेगा। तो इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं अब अपनी क्लास। तो हम लोग ने टेक फन की क्लास चल रही थी जिसमें हम लोग सीख रहे थे बेसिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स क्या क्या होती हैं, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में कैसे कौन कौन से कंपोनेंट्स है, कौन कौन सी नॉलेज है जो हमको आगे के इलेक्ट्रॉनिक्स में चाहिए होगी, जिसके बिना हम लोग का इलेक्ट्रॉनिक्स अधूरा माना जाता है। तो ये बेसिक्स कुछ नॉलेज हैं जिसको आपको समझना ही चाहिए, बिना इसको समझे आप इलेक्ट्रॉनिक्स में पैर नहीं रख पाएंगे, तो ये बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, तो देख लेते हैं हम लोग ने क्या-क्या सीखा था और क्या-क्या अभी तक हम लोग सीख चुके हैं। सबसे पहले हम लोग ने कुछ सीखा था कि एलईडीज़ क्या होती हैं, ठीक है, एलईडीज़ सीख लिया था, बैटरी सीख लिया था, स्विचेस क्या होती हैं ये भी सीख लिया था, रेजिस्टेंस क्या होते हैं ये भी सीख लिया था, रेजिस्टेंस मेजर करते हैं ये भी सीख लिया था, और कैपेसिटर्स क्या होता है, कैपेसिटर्स पे हम लोग ने बहुत सारे सर्किट्स भी बनाए थे, कुछ डेमोन्स्ट्रेशन भी किया था हम लोग ने। डायोड्स में बहुत अच्छा सीखा था, डायोड्स कहाँ यूज़ होते हैं, कैसे वो सर्किट प्रोडक्शन में यूज़ होते हैं, कैसे हम लोग डेली मतलब डेली एप्लीकेशंस में यूज़ होता है, ठीक है। फिर हमने बहुत सारा टाइम दिया था ट्रांजिस्टर पर, क्योंकि ट्रांजिस्टर्स, ट्रांजिस्टर जो है वो ट्रांजिस्टर के बिना जो है हमारी कोई भी सर्किट अधूरी है। तो ट्रांजिस्टर के बाद फिर हम लोग ने आज क्या सीखने वाले हैं, आज हम लोग केवल रिले सीखने वाले हैं। रिले क्या होता है, रिले का इंटरनल स्ट्रक्चर्स क्या होता है, रिले कैसे वर्क करता है, रिले में कौन-कौन से कंपोनेंट ज़रूरी होते हैं, why we are use relay, हम लोग रिले क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है, इतना सब कुछ सीखेंगे हम लोग इसमें रिलेज में, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि रिले होता क्या है। रिले, ठीक है, ये रिले का हमारा सिंबल है, मतलब रिले कुछ इस तरीके से एक्चुअल में रिले दिखती है, ठीक है। तो ये ऐसे रिले दिखती है हमारे पास में, ये रिले है और ये भी सारे रिले ऐसे अलग-अलग टाइप के रिले हैं जो मार्केट में अवेलेबल होती हैं, ठीक है। तो इसको देखने से हमको ये समझ में आता है कि ऐसी रिले मार्केट में अवेलेबल हैं, अगर ऐसा कुछ हमको दिखता है तो हम समझ जाएंगे कि भैया ये रिले है, ठीक है। अब रिले होता क्या है, रिले कुछ नहीं होता है, रिले एक स्विच होता है, ठीक है, that opens and close the circuit electromagnetic, ठीक है। रिले एक स्विच होता है जो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली और इलेक्ट्रॉनिकली स्विच होता है। जैसा मतलब कि इसमें एक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोमैकेनिकल पार्ट्स होते हैं जो कि किसी भी, जो कि जो इलेक्ट्रोमैकेनिकल मैकेनिकल पार्ट होते हैं वो एक स्विच से कनेक्ट होते हैं, जब हम उसमें करंट प्रोवाइड करते हैं तो वो ऑन या ऑफ होती है। अल्टीमेटली हमारा रिले कुछ नहीं होता है, रिले एज ए स्विच होता है। स्विच, नॉर्मल स्विच जो होती है वो हम लोग हाथ से मैनुअली ऑन ऑफ करते हैं, बट रिले एक ऐसी स्विच होती है जो कि हम हमारे किसी इलेक्ट्रॉनिक्स के थ्रू हम लोग ऑन करते हैं या इलेक्ट्रोमैकेनिकल मैकेनिकल के थ्रू हम लोग ऑन करते हैं। तो ये हमारा फ़ायदा होता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि हमारा कोई एक सिस्टम मैंने बनाया है, एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस बनाई है, ठीक है, उस डिवाइस से हमको किसी भी लाइट को, किसी भी बड़े लोड को या एज ए स्विच हमको कुछ सर्किट बनाना है तो वहाँ पर हमको रिले यूज़ ही करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। रिले ही एक ऐसी इकलौती डिवाइस है जो किसी इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के थ्रू जो है किसी एक भारी भरकम लोड को ऑन ऑफ कर सकती है, ठीक है। तो ये हमारी रिले होती हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग ने क्लास स्टार्ट कर दिया है, तो जितने भी लोग जुड़ रहे हैं, हम लोग के साथ देख रहे हैं, वो लोग चैनल को चैनल को शेयर कर दें, ताकि सारे लोग ताकि सारे लोग जो है जुड़ जाएँ हमारे इस चैनल से, हमारे क्लासेस से, और सबको इसका लाभ होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई किसी को मिल रही है किसी को नहीं मिल रही है, क्योंकि आगे आने वाली चीज़ों में हमारे दैनिक यूज़ में इलेक्ट्रॉनिक्स का बहुत ही बड़ा रो, रोल होने वाला है। हमें नहीं लगता कि यूट्यूब पर कोई इतना बेसिक्स में कोई जाकर सिखाता होगा, ठीक है। तो आप लोग को फ्रीज में अगर कोई चीज़ मिल रहा है तो उस चीज़ का लाभ उठाइए। अगर इसी कोर्सेज के आपको चार्ज पड़ते हैं तो फिर आप अच्छे से देखोगे, क्योंकि आपने पैसे दिए हैं। अब ये चीज़ फ्री में मिल रही तो आप लोग नहीं देख रहे हो। चलिए ठीक है, देखते हैं। अब रिलेस तो हम लोग ने पता कर लिया कि रिले होते क्या हैं। रिले एक स्विच होती है। और एक चीज़ और बताना चाहता था कि ये सारी चीज़ें आप लोग को मैं इतना बेसिक्स में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी जब धीरे धीरे आप बड़े होंगे, अभी आप ट्वेल्थ के बाद जब ग्रेजुएशन में एंटर करेंगे, तो यही सारी चीज़ें आपके, हमने देखा है इंजीनियरिंग के कॉलेज के बच्चे जो हैं वो अपने प्रोजेक्ट्स नहीं बना पाते हैं। उनको ये नहीं पता है कि रजिस्टर्स क्या होते हैं, डायोड्स क्या होते हैं, ट्रांजिस्टर्स क्या होते हैं। वो देखते हैं तो बोलते हैं सर ये क्या है। तो ये सारी चीज़ें आपके साथ ना होनी चाहिए, ठीक है। आप पूरा ना ग्रेप्स करो, लेकिन उतना तो ग्रेप्स करो जो आपके लिए, जो आपको कभी ये ना लगे कि यार हमको ये चीज़ पता ही नहीं, हमने देखा ही नहीं कभी ये चीज़, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको अछूती रखेंगी। तो इसीलिए ये सारी क्लासेस रखी गई हैं कि प्रेजेंट टाइम पर हो सकता है आपको इससे बेनिफिट्स ना मिल रहा हो, लेकिन आने वाले समय में और आने वाली लाइफ स्टाइल में इलेक्ट्रॉनिक्स, सॉफ्टवेयर, प्रोग्राम, कोडिंग, इससे कोई भी बंदा बच नहीं सकता। हर कोई ऐप चलाना जानता है। क्या किसी ने सोचा ऐप कैसे बनता है? हर कोई सो मशीन चलाना सो, सो देखता है, सारी गैजेट्स यूज़ करता है, एयरबड्स यूज़ करता है, हेडफोन्स यूज़ करता है, मोबाइल्स यूज़ करता है, सब कुछ यूज़ करता है। क्या किसी ने सोचा है कि, कि इसमें कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, इसमें क्या चीज़ें होती हैं? यही सारे बेसिस कंपोनेंट्स होते हैं जो यूज़ करते हैं। अब हमको यही नहीं पता कि बेसिस कंपोनेंट्स होते क्या हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के बेसिक आधार जो होता है ना, वो हमारा होता है यही सारे कंपोनेंट्स जो मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कि इसका इंटरनल स्ट्रक्चर क्या क्या होता है हमारे उसका रिले का, ठीक है। तो ये देखो रिले आ गई है। ये रिले का अंदर का पार्ट होता है। रिले को मैंने तोड़ दिया है। तोड़ने के बाद में इसमें मैंने कुछ देखा कि ये चीज़ें हमको मिल रही हैं। तो ये क्या है, हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट है। इसमें क्या होती है कि कॉइल्स लगी होती हैं बहुत सारी, ठीक है। बहुत सारी क्या मतलब कि वायर्स होते हैं जो इसके अंदर एक कंडक्टर पर लिपटे होते हैं, तो इसको हम लोग कॉइल बोलते हैं, ठीक है। ये कॉइल होता है। अब आप सबने पढ़ा होगा, सबने पढ़ा होगा कि, कि कोई भी अगर कॉइल है उसमें अगर हम करंट प्रोवाइड करेंगे तो वो एज ए मैग्नेट काम करेगा, ठीक है। सबको पता होगा, बच्चे बच्चे को पता है ये चीज़ कि अगर किसी भी कॉइल में करंट फ्लो किया जाता है तो उससे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है जो एज ए मैग्नेट काम करती है। तो इस मैग्नेट को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट, ठीक है। अभी इसमें हमने करंट अगर फ्लो किया तो ये मैग्नेट हो जाएगा। मैग्नेट होते ही क्या करेगा, ये देखो यहाँ पर थोड़ा सा गैप है, जैसे ही मैग्नेट होगा तो ये आयरन जो है इसके साथ चिपक जाएगा। जैसे ही नीचे प्रेस होगा वैसे ही ये वाली चीज़ें इसमें जाकर टच करेंगे। हमारे पास लोड है, अभी दिखाता हूँ, देखो इस वाले स्ट्रक्चर में, ठीक है, अगले स्लाइड में दिखाता हूँ मैं उस कैसे वो काम कर रहा है। ठीक है, अभी ये इलेक्ट्रोमैग्नेट है और इसके साथ में कुछ और इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं, वो भी बताने वाला हूँ मैं। ठीक है, देखो जैसे ये हमारा हो गया कॉइल, कॉइल को हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। ठीक है, कॉइल हो गया, वोक हो गया, कार्ड हो गया, कॉइल टर्मिनल्स जो हमारे कॉइल्स के जो तार होंगे दोनों, इधर एक और होगा इधर पीछे, तो ये कॉइल्स टर्मिनल हो गया, ये इस रिले का बेस हो गया। ठीक है, ये ये जो ये जो टर्मिनल है ये मूवेबल टर्मिनल है, ये मूव करता है। ठीक है, इसको आर्मेचर बोलते हैं। कॉइल तो ये पूरा ही हो गया, केस हो गया, इसके ऊपर का जो केस होता है हमारा, ठीक है, और ये मूविंग कॉन्टेक्ट हो गया जो मूव करता है। ठीक है, ये फिक्स कॉन्टेक्ट हो गया। ठीक है, और ये ये टर्मिनल जो है इससे कनेक्टेड है, ये वाला इससे कनेक्टेड है। ठीक है, ये मूवेबल टर्मिनल हो गया, ये फिक्स टर्मिनल हो गया, ये फिक्स कॉन्टेक्ट हो गया। ठीक है, तो ठीक है, I know कि बहुत डिटेल में है। ठीक है, हमको केवल इतना समझना है कि ये एक मैग्नेट होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है, और जब ये मैग्नेट में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है तो ये इससे कनेक्ट होता है और ये, ये जाकर इसमें आपस में जुड़ जाते हैं, और ये जुड़ते ही ये करंट इसमें इसकी इससे थ्रू निकल जाती है, तो ये हमारी स्विच जो है ऑपरेट हो जाती है। ठीक है, देखिए मैं दिखाता हूँ। ठीक है, ये है हमारी, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। जैसे ही मैंने इस कॉइल में, इस इलेक्ट्रोमैग्नेट में पावर दिया, पावर देते ही क्या हुआ कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुई और ये इसको अट्रैक्ट किया। अट्रैक्ट करते ही क्या हुआ कि ये वाला जो पिन लगी हुई है इसको, ये इसको प्रेस करेगा, धक्का देगा और यहाँ पर ये कनेक्शन कनेक्शन हो जाएगा। जैसे ही ये कनेक्शन होता है तैसे ही मान लीजिए कि बैटरी लगी हुई है, 220 वोल्ट लगा हुआ है, कुछ भी लगा हुआ है यहाँ पर, ये डिपेंड करता है कि हमारा रिले कौन सी है। ठीक है, मैंने लगाया यहाँ पर, ये लगाते ही क्या होगा कि ये इससे कनेक्शन हो जाएगा, कनेक्शन हो जाएगा तो एक तार पहले से कनेक्ट है, दूसरा वाला कनेक्ट हो जाएगा, तो ये बल्ब ग्लो कर जाएगा। ठीक है, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम एक छोटी सी बैटरी से, इस छोटी सी बैटरी से हमने इस बल्ब को ऑन किया। हमने कोई भी मैकेनिकल स्विच, कोई भी स्विच ऑन नहीं किया है, ये बैटरी से पावर देते ही ये ऑन हो गया। ठीक है, जब तक इसमें पावर बनी रहेगी ये तब तक ऑन रहेगा। ठीक है, इसी तरीके से ये देखिए, अभी उस वाले में क्या था, उस वाले में केवल, उस वाले में एक, उस वाले रिले में एक थोड़ा सा दिक अलग थी, मतलब दिक्कत नहीं थी, अलग चीज, अलग टाइप का था। उसमें क्या था कि यहाँ पर एक कॉन्टेक्ट था। ठीक है, जब ये मैग्नेटिक फील्ड ऑन होती थी तो ये इसको प्रेस करता था, ये इससे कनेक्ट होता था। ठीक है, इसमें क्या है, इसमें हमने तीन, तीन, तीन कॉन्टेक्ट दे दिए हैं, ठीक है। अब बीच वाला कॉन्टेक्ट जो है वो मूव कर रहा है इधर उधर, ठीक है। तो अभी जब समझते हैं इसको, जब स्विच हमारी ऑफ होती है, ये स्विच हमारी ऑफ है, कनेक्शन नहीं है। जब कनेक्शन नहीं है इसमें तो क्या हो रहा है कि ये वाला कनेक्शन इसके साथ कनेक्ट है। जब कनेक्शन नहीं है तो देखो ध्यान से, चीज़ें चल रही हैं फटाफट। तो जब इससे कनेक्ट है तो ये वाला आगे हमको चाहना है कि इसके ऑफ होने पर एक बल्ब और लगाना है, तो मैं यहाँ पर एक बल्ब और लगा दूंगा जो इसके विपरीत जलेगा, कि मतलब ये रिले जब ऑन हो जाएगा तब ये बल्ब नहीं जलना चाहिए। अब दूसरा वाला क्या हो रहा है, इससे कनेक्टेड है, ठीक है, बीच वाले से और इससे। तो ये इतना स्ट्रक्चर जो है हमारा पुराने वाले रिले जैसा है, लेकिन इसमें इन्होंने क्या किया कि एक और एक्स्ट्रा जोड़ दिया है। इसी को, इस रिले को हम लोग क्या बोलते हैं, एन, इसमें क्या है, एक एनओ टर्मिनल है नॉर्मली ओपन, और एक है एनसी नॉर्मली क्लोज, ठीक है। दो, इसमें दो टर्मिनल है। उस वाले रिले में कौन क्या था, केवल normally open connected, normally open terminal था, ठीक है। तो इतना अगर समझ में आ रहा होगा तो रिले का इंटरनल स्ट्रक्चर और रिले का ऑपरेशन समझ में आ गया होगा। और रिले के ऑपरेशन में कुछ भी नहीं है, ठीक है। कुछ चीज़ें और हैं मैं बता रहा हूँ अभी, ठीक है। अब रिले के टर्मिनल्स में बताने जा रहा हूँ कि रिले के टर्मिनल्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है। रिले के टर्मिनल्स जो होते हैं, जैसे मैं मान लो कि अभी मैं इस वाले एन ओ एन सी वाले रिले की बात कर रहा हूँ। एन ओ एन सी वाले रिले में देखिए यहाँ पर एक टर्मिनल ये है, एक टर्मिनल ये है। ये टर्मिनल के बीच में यहाँ पर देखो ये बना भी होगा, ऐसे ऐसे कॉइल लगी हुई है, जो कॉइल अभी मैंने दिखाया था, तो इसके बीच में कॉइल है। यहाँ पर अगर इस रिले का रेटिंग 5 वोल्ट है तो हम यहाँ पर इसको प्लस पाँच वोल्ट देंगे और इधर ग्राउंड कर देंगे, तो ये, ये कॉइल जो है, ये कॉइल जो है, इस कॉइल में एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। अब इस कॉइल में एनर्जी आएगी तो ऐसे ही क्या होगा, जैसे ही इस कॉइल में एनर्जी आएगी फिर क्या होगा, फिर ये कॉमन टर्मिनल है, लिखा हुआ है यहाँ पर कॉमन टर्मिनल, तो ये जो कॉमन टर्मिनल है ये वाला एनर्जी आने से पहले इस वाले से देखो ये कॉमन टर्मिनल है, ठीक है। यहाँ पर एनसी है, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, एनओ है, ठीक है, बराबर। तो जो ये कॉमन टर्मिनल है वो एनसी से कनेक्टेड होगा, नॉर्मली क्लोज से कनेक्टेड होगा। जैसे ही इस कॉइल में, जो इसकी कॉइल है, इसमें एनर्जी आएगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, तो ऐसे ही क्या करेगा ये इसको इससे कनेक्ट कर देगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। इससे कनेक्ट करने क्या होगा कि नॉर्मली ओपन वाला होगा वो इस कॉमन के साथ में कनेक्टेड हो जाएगा, ठीक है।
तो इसमें जो होते हैं पाँच पिन होते हैं, एक कॉमन का पिन हो गया, एक एनओ का पिन हो गया, एक एनसी का पिन हो गया। एनसी मतलब नॉर्मली कनेक्टेड, एनओ मतलब नॉर्मली ओपन, सी मतलब कॉमन, ठीक है। और कॉइल्स के दो टर्मिनल होंगे हमारे। कॉइल्स में कोई पोलरिटी नहीं होती है, किसी भी तरफ से आप दोगे तो एनर्जी उसमें आएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, ठीक है। और वो ऐसा डिजाइन किया होता है कि वो उसी को ही कॉन्टेक्ट करेगा। वैसे उसमें आयरन लगा होता है तो चाहे नॉर्थ पोल बने चाहे साउथ पोल बने, वो उसको अट्रैक्ट ही करेगा, ठीक है। तो इसमें कोई इशू नहीं होता है, ठीक है। अभी देखते हैं कि थोड़ा सा चीज़ें और समझते हैं कि एक्चुअल में, चलो ठीक है, मान लो भैया चलो रिले हो गया, रिले स्विच होती है, रिले की इस तरीके से काम होते हैं, तो क्या एक्चुअल में हम लोग को रिले यूज़ करनी चाहिए हम लोग को? और रिले हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो रिले क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्या ज़रूरत पड़ गई हमको रिले यूज़ करने की, रिले ही यूज़ करने की क्या ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हम लोग रिले ही क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो उसके लिए क्या करना पड़ता, उसके लिए थोड़ा सा समझना पड़ता है कि रिले, रिले मतलब कि रिले का फ़ायदा क्या क्या होता है, हम लोग क्यों यूज़ कर रहे हैं उसको, ठीक है। अभी मैंने रिले यूज़ कर दिया, ठीक है। ये एक सर्किट समझिए ध्यान से, ध्यान से समझने वाली बात होती है। एक सर्किट ये बनी हुई है, ठीक है, एक सर्किट ये है। अभी सपोज करिए कि हमारे पास में, हमारे पास में एक 220 वोल्ट का सिग्नल है, एसी सिग्नल है। देखो ये एसी सिग्नल है, ठीक है, 220 या 240 वोल्ट का ये एसी सिग्नल है, ठीक है। इस एसी सिग्नल को हमको ऑन ऑफ करना है। नॉर्मली एक ये पुश वाली बटन होती है जिसको आपने प्रेस कर दिया, फटाक दे ऑन हो गया, ठीक है। अगर मुझे इसी को, इसी स्विच को हमको ऑन करना है अपने किसी एक सर्किट से, हमने कुछ सर्किट बनाया है, कुछ सेंसर है, जो सेंसर बोल रहा, जो सेंसर हमको ये डिटेक्ट कर कर दे रहा है कि भैया ये चीज़ है, मतलब कोई वैल्यू ट्रू है, ठीक है, उस ट्रू वैल्यू के अकॉर्डिंग हमको कोई लोड ऑन करना है, ठीक है। तो डायरेक्टली हम उस सर्किट को इस वाले सर्किट में नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि ये तो एसी वोल्ट होता है और जो हमारी सर्किट्स चलती हैं वो सब किस पर चलती हैं, डीसी वोल्ट पर चलती हैं, मतलब कि डीसी करंट पर चलती हैं। तो एसी वाले और डीसी वाले दोनों को हम कंबाइन नहीं कर सकते हैं। उसके लिए मुझे कुछ एक आइसोलेशन चाहिए होगा, कुछ एक बैरियर चाहिए होगा, जिसके थ्रू हम लोग ये आइडेंटिफाई कर सकें या जिसके थ्रू हम लोग उसको ऑपरेट कर सकें, ठीक है। इतना अगर समझ में आ रहा होगा तो इसमें फिगर से भी दिख रहा होगा कि ये देखो जो है हमने क्या किया कि इस स्विच के थ्रू, इस स्विच, ये छोटी स्विच होती है, इसकी रेटिंग बहुत कम होती है, इससे हम लोग ये वाली स्विच को नहीं ऑन कर सकते हैं। तो नॉर्मली छोटी स्विच लगी हुई है, एक छोटी बैटरी लगी हुई है, तो इसमें जो करंट फ्लो करेगी वो बहुत लो करंट फ्लो करेगी। तो लो करंट से लो, मैंने क्या किया कि स्विच को ऑन किया, इसमें करंट फ्लो करेगी, कॉइल में जाएगी, कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होते ही क्या करेगा, ये इसको कनेक्ट करेगा और इससे कनेक्ट हो जाएगा, तो ये ऑन हो जाएगा।
ठीक है, ये ऑन हो गया किसके थ्रू, लो करंट। अब यहाँ पर लो करंट है, यहाँ पर हाई करंट है, तो मैंने लो करंट से हाई करंट वाले सिग्नल को या हाई करंट वाले लोड को हमने ऑपरेट कर दिया। ठीक है, तो कहने का क्या मतलब हो गया कि दो circuit are separated and electrically isolated to each other. तो हमारी दोनों सर्किट जो हैं आपस में टच भी नहीं कर रही हैं, आपस में जो है उन लोग का बिल्कुल प्योर आइसोलेशन है। आइसोलेशन का मतलब ही होता है कि ये इसको इंटरफेयर ना करे, ये तुम अपना काम करो, हम अपना काम करेंगे, हमारा दोनों, हमारा तुम्हारा कोई कोई रिलेशन नहीं है, तुम बिल्कुल सेपरेट हो। लेकिन फिर भी सेपरेट होने के बाद भी हम आपको कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, ये मोटिव होता है रिले का यूज़ करने का। तो ये हमारा रिले काम आता है। ठीक है, अगर इतना समझ में आ गया होगा तो थोड़ा सा और इसमें डीप में जाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि चलो ठीक है, बढ़िया है, इससे हम लोग अपने इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, सर्किट को आइसोलेट कर सकते हैं, छोटे करंट से हम लोग बड़े करंट को ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें कुछ मेन पार्ट्स होते हैं। ठीक है, और उस बड़े बड़े लोड्स में क्या क्या होते हैं, जैसे मेन पार्ट्स में क्या होता है कि हम लोगों ने क्या बोला कि जो ही हमारा ये वाला पार्ट होता है कॉइल वाला, उसको मैंने बोला प्राइमरी साइड, या हम लोग बोलते हैं कि प्राइमरी कॉइल, इसको प्राइमरी सर्किट, या सेकंड वाले को हमने क्या बोल दिया सेकेंडरी सर्किट। ठीक है, अब जब तक ये कुछ भी कर ले इसको नहीं इफेक्ट कर सकता है, जो भी इफेक्ट आएगा इसमें आएगा विद किसके डिपेंडेंट पर, इसके डिपेंडेंट, इसकी वजह से इस पर, इस पर कोई इफेक्ट आएगा, इसकी वजह से कोई इस पर इफेक्ट नहीं आएगा। ठीक है, समझने वाली बात होती है कि जो भी हमारा है ये सर्किट इसको कंट्रोल करेगा, ना कि ये सर्किट इसको कंट्रोल करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम अगर मान लीजिए हमको फैन चलाना है, लोड चलाना है, बल्ब जलाना है, एसी चलाना है, मोटर चलाना है, कुछ भी करना हो, तो हमको एक रिले चाहिए होगा जो उस रिले की और एक बैटरी चाहिए, एक सिंगल छोटी बैटरी से हम लोग उस सारे लोड को चला सकते हैं। ठीक है, अभी हम लोग देखेंगे चला के कि ये हम लोग लोड कैसे चलाते हैं। ठीक है, तो ये इसके मेन पार्ट्स होते हैं। Primary circuits provide the control signal to operate the relay. जो हमारी प्राइमरी सर्किट होती है वो हमको कंट्रोल सिग्नल प्रोवाइड करती है, जिससे हम लोग सेकेंडरी को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, स्विच यूज़ कर सकते हैं, टाइमर्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, टाइमर्स यूज़ कर सकते हैं, और कोई भी सेंसर्स यूज़ कर सकते हैं जो भी होते हैं हमारे। तो यहाँ पर डीसी सप्लाई होती है, ठीक है, और इधर हम क्या क्या करते हैं, एसी लोड्स होते हैं, डीसी लोड भी हो सकते हैं जो हाई वोल्टेज के होते हैं। मान लो कि हमारे पास कोई डीसी लोड है 110 वोल्ट का, 24 वोल्ट का या 50 वोल्ट का, कोई भी हो, 48 वोल्ट का, ठीक है, और हमको बैटरी से ऑन करना है, बैटरी से ऑन करना या फिर हमको एक माइक्रो कंट्रोलर से ऑन करना है। जो माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं ना, वो ऑपरेट करते हैं कितने पर? 3.3 वोल्ट्स पर 5 वोल्ट्स पर, मैक्सिमम 5 वोल्ट्स पर। कुछ माइक्रो कंट्रोलर्स मुझे नहीं लगता है कि कोई 5 वोल्ट से ज़्यादा भी ऑपरेट करता है। तो मैक्सिमम 5 वोल्ट होती है, 3.3 होता है, 1.8 होता है, वो तो उनकी रेंज क्या होती है? 1.8 वोल्ट से लेकर 5.5 वोल्ट तक या 5 वोल्ट तक। तो ये इनकी ऑपरेटिंग रेंज होती है। अगर कोई भी माइक्रो कंट्रोलर इतने वोल्ट से ज़्यादा ऑपरेट नहीं कर सकता है, हमको अगर 12 वोल्ट का सिग्नल ऑन करना है, हमको 12 वोल्ट का लोड ऑन करना है, हमको 50 वोल्ट की लोड ऑन करनी है, हमको एसी लोड ऑन करनी है, तो हमारे पास क्या ऑप्शन है? हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है कि हम उस रिले के थ्रू उसको ऑन कर सकते हैं। और ये सबसे बेस्ट तरीका होता है, इफिशिएंट तरीका भी होता है ये चीज़ ऑन करने। ठीक है, इतना अगर समझ में आ गया है तो देख लेते हैं कि रिले कितने तरीके से रिले होते हैं और उन तरीकों के रिले में आ, कुछ मतलब कि पैरामीटर्स रखे गए हैं रिले को कैटेगराइज करने के लिए। जैसे हमने बोला कि types of relay based on the pole and throw, तो उस रिले में कितने पोल्स हैं और कितने थ्रो हैं उसकी बेसिस पर कुछ कैटेगरीज हमने बनाई है। उस कैटेगरी के कैटेगरीज में किस टाइप के रिले आते हैं वो मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक है, पहला जो आता है सिंगल पोल और सिंगल पोल सिंगल थ्रो। इसमें क्या होता है कि एक ही पोल है, एक ही कॉन्टेक्ट है, जो कि मैंने सबसे पहले एग्जांपल बताया था वो सिंगल पोल सिंगल थ्रो का था, तो ये वाला रिले था। ठीक है, दूसरा मैंने एक एग्जांपल बताया था जिसमें एन ओ एन सी होता है। ठीक है, वो हमारा क्या होता है, सिंगल पोल डबल थ्रो। ठीक है, इसमें एक पोल होता है जिसमें थ्रो क्या होता है, नॉर्मली अगर पावर नहीं देंगे तो इस वाले से थ्रो पर रहेगा, जब पावर देंगे तो ये इधर आ जाएगा, मूव कर जाएगा इधर। ठीक है, तो ये हो गया सिंगल पोल डबल थ्रो। फिर दूसरा हमारा, तीसरा हमारा आता है, तीसरा क्या आता है, डबल पोल सिंगल थ्रो, मतलब एक पोल के साथ में एक ही थ्रो है। जैसा अगर आप लोग को याद होगा हमारी पिछली क्लासेस में हम लोग ने जब रोबो बनाया था तो उसमें स्विचेस के बारे में हम लोग ने पढ़ा था, तो वही भी बताया था कि कितने तरीके की स्विचेस होती हैं। स्विचेस में जैसे बोला था कि डीपीडीटी स्विच होती है, double pole double throw, SPDT होती है सिंगल पोल डबल थ्रो, वैसे ही इसमें रिलेज में भी होते हैं। ठीक है, डीपीएसटी डबल पोल, ये पोल है, ये पोल है हमारा, ये एक पोल है। ठीक है, डबल पोल, और इस पोल का एक सिंगल थ्रो है, इस पोल का भी एक सिंगल थ्रो। तो अल्टीमेटली पोल दो हैं और हर एक पोल के इंडिविजुअल थ्रो हैं। ऐसा नहीं कहेंगे कि सर दो थ्रो तो यहाँ पे भी हैं, दो पोल यहाँ पर भी हैं, नहीं, एक, एक पोल को कितने थ्रो ऑपरेट, मतलब एक पोल के साथ में कितने थ्रो एसोसिएटेड, एसोसिएटेड है वो हम, वो हम लोग कंसीडर करेंगे। ऐसा नहीं कि total number of throw consider करेंगे, ठीक है। चौथा हमारा लास्ट आता है डीपीडीटी, मतलब डबल पोल डबल थ्रो। तो यहाँ पर देखिए ये एक पोल है, यहाँ पर एक पोल है। अगर दो पोल हैं तो एक पोल के दो होंगे तो दूसरे पोल के भी दो होंगे, तो टोटल कितने थ्रो हो जाएँगे, चार थ्रो। तो एक पोल के साथ में कितने थ्रो एसोसिएटेड हैं वो हमको कंसीडर करना है, ना कि number, total number of throw consider करना है। तो ये डीपीडीटी होगा, डबल पोल डबल थ्रो, ठीक है। इतना समझ में आ गया हो, अच्छी बात है, ठीक है। फिर देखते हैं कि types of relay based on the operation, ठीक है। हम लोग कुछ ऑपरेशंस करते हैं, जैसे हम लोग को स्पेसिफिक ऑपरेशंस के लिए कुछ स्पेसिफिक रिले चाहिए होते हैं, उस स्पेसिफिक रिले के अकॉर्डिंग कौन-कौन से रिले होते हैं वो हम जरा देख लेते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा इलेक्ट्रोमैग्ने-, इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले। इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले क्या होता है? अभी जो हमने सीखा है, जो हमने कॉइल्स वगैरह सीखी हैं, जो हमने बताया अभी तक, अभी तक जो भी जितना भी डिस्कशन हुआ है वो सारा डिस्कशन किस पर हुआ है? इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले पर हुआ है। और सबसे बेसिक सबसे पुराना यही है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैकेनिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले, ठीक है। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैकेनिकल, मैकेनिकल रिले में क्या होता है देखते हैं जरा। इसमें क्या होता है कि ये पहली चीज़ तो समझ लीजिए कि ये इसमें पोल कितने हैं, एक पोल है और दो थ्रो है, तो ये एस पी डी टी है, एस पी डी टी, ठीक है। इसका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है, बट ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये S P D T relay, ठीक है। उसके बाद में हमारा ऑपरेशंस कैसा हुआ है, तो इसके अंदर में क्या होती है, अभी जो हमने सीखा है कि इसके अंदर में कॉइल्स होती हैं, ऐसे ऐसे कॉइल्स होती हैं, जो में हम पावर देते हैं तो इसमें एनर्जी आती है ऐसे ऐसे, और इस एनर्जी के कारण जो है ऐसे थ्रो होते हैं जो इसको कनेक्ट होते हैं इधर, फिर पावर देने पर इधर कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे रिले जो होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले, ठीक है। दूसरा वाला क्या होता है हमारा इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले के बाद में, दूसरा हमारा आता है S S R. S S R means solid state relay, ठीक है। सॉलिड स्टेट रिले क्या होता है कि इसमें ऑप्टोकपलर का नाम सुना होगा कुछ लोगों ने, ठीक है, नहीं सुना है कोई बात नहीं। ऑप्टोकपलर कुछ नहीं होता है, ऑप्टोकपलर एक डिवाइस होती है जो कि क्या होता है कि इसमें लगे होते हैं फोटो डायोड, एलईडीज कह सकते हो इस तरीके से, ठीक है। तो ये एलईडीज क्या होते हैं कि यहाँ से ये कुछ करंट मतलब कुछ लाइट्स इमिट करते हैं, और ये लाइट को सेंस कर कर क्या होता है कि ये रिले ऑन, मतलब ये रिले नहीं होता है, इसमें एक सीआर लगा होता है, या फिर कह सकते हो कि, अ, डायोड्स होते हैं, जो डायोड्स लाइट की, लाइट को सेंस करके वो ऑपरेट होते हैं। ट्रांजिस्टर कहते तो जो आ, आ, क्या कहते हैं, लाइट को सेंस कर कर ऑन हो जाते हैं। तो जब ही ये लाइट इस पर पड़ती है, इस वाले डायोड पर, ठीक है, एस सी आर पर, तो ये क्या करते हैं कि इसको ऑन करते हैं, बस, और कुछ नहीं होता है इस वाले रिले में। तो इसी को हम लोग बोलते हैं S S R, solid state relay. तो इन दोनों में फ़ायदा क्या होता है, ये हमारा क्या होता है कि इसमें इसमें फिजिकल कॉन्टेक्ट होता है, इसमें कोई फिजिकल कॉन्टेक्ट्स नहीं होते हैं। ये डायरेक्टली सेमीकंडक्टर्स डिवाइस होते हैं जो कि सेमी जो कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और flow of flow of protons, flow of electrons को कंट्रोल करते हैं। जैसा हम लोग ने ट्रांजिस्टर में पढ़ा था, ट्रांजिस्टर एज ए स्विच कैसे काम करती थी, हम लोग उसके बेस पर जो है सिग्नल देते थे। जब हम लोग बेस को ग्राउंड करते थे, जीरो करते थे, तो कलेक्टर से एमिटर के थ्रू कोई भी करंट या कोई भी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं करता था। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं करता था तो हम उसको ऑफ मानते थे। तो वैसा सेम ऐसा इसमें भी होता है कि ये ट्रांजिस्टर बेस्ड स्विच होती है। जब भी ये इसको हम पावर देते हैं तो इसको लाइट देती है। लाइट से क्या होता है, आप कहोगे कि सर इसमें आइसोलेशन कहाँ है, ठीक है, आइसोलेशन होता है, इसमें भी आइसोलेशन होता है। कैसे आइसोलेशन होता है कि देखो ये एक सर्किट है, यहाँ पर तुम लोड, कोई लोड कनेक्ट करोगे, मान लो कि मैंने यहाँ पर एक लोड कनेक्ट किया, मोटर कनेक्ट कर दिया, यहाँ पर एसी मोटर है, गलत तरीके से कनेक्ट किया, ठीक है, मोटर कनेक्ट किया अभी मैंने यहाँ पर। मोटर को कनेक्ट करने के लिए हमको पावर सप्लाई भी चाहिए होगा, 220 वोल्ट की पावर सप्लाई दे दिया, एसी मोटर हमारी पंपिंग सेट है, ठीक है। अभी कहोगे कि हमने इसमें पावर दिया बैटरी से, बैटरी से पावर दिया, तो देखो ध्यान से देखो, इसमें हम देखते हैं तो हमको क्या मिलता है कि ये सर्किट बिल्कुल आइसोलेट है इस सर्किट से। इन दोनों का जो कांटेक्ट हो रहा है या इन दोनों का जो कम्युनिकेशन हो रहा है, जो सिग्नल्स का थ्रू फ्लो हो रहा है, वो इस लाइट के थ्रू हो रहा है। तो सर्किट बिल्कुल आइसोलेट है, ये हमारी अलग सर्किट है, ये हमारी अलग सर्किट है, बिल्कुल सर्किट आइसोलेट है, ठीक है। ऐसा कोई नहीं कहेगा कि ये आइसोलेट नहीं है। हाँ, इसमें कुछ लीकेज करंट फ्लो होता है, मैं इसको एग्री करता हूँ, बट सर्किट आइसोलेट है, ठीक है। इसीलिए हम लोग कुछ एप्लीकेशंस पर एसएसआर को नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है। ये एसएसआर का एक प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल ऐसा दिखता है एसएसआर हमारा, ठीक है। इसमें देखो ये इनपुट्स कंट्रोल लगे हुए हैं, इनपुट टर्मिनल है, ये हमारे कॉइल टर्मिनल है। जब इसको पावर देंगे तो ये दोनों आपस में, जब इसमें हम लोग पावर देंगे तो ये दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, बढ़िया। तो ये अभी ये हमारे दो तरीके के रिले होंगे इधर, एसएसआर और ईएमआर या इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले, ठीक है। इसके बाद में एक दो कुछ और होते हैं, भी देख लेते हैं। एक ये होता है हमारा ठीक है, बढ़िया। एक ये होता है हमारा हाइब्रिड रिले। हाइब्रिड रिले क्या होता है? हाइब्रिड रिले कुछ नहीं होता है, थोड़ा सा समझने वाली बात होती है। मैंने इसमें क्या किया कि दो अलग अलग तरीके की रिले को आपस में पैरेलली जोड़ दिया है। तो हमारा जो कंट्रोल सिग्नल है, ठीक है, कंट्रोल सिग्नल एक ही है, एक ही सिग्नल से हमारा दोनों रिले एक साथ ऑन हो रहा है। ठीक है, ये फिगर में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आ रहा है तो इसको मैं इधर समझाता हूँ। ठीक है, देखो एक रिले ये है, सपोज करो ऐसे, एक रिले ये है, ठीक है, पैरेलली जोड़ दिया है हमने। इसके पावर वाले को, जैसे मान लो कि हमने एक कॉइल है यहाँ पर, कॉइल का एक टर्मिनल, इस कॉइल का एक टर्मिनल आपस में जोड़ दिया है, और इसका नेगेटिव टर्मिनल, इसका नेगेटिव टर्मिनल एक तरफ जोड़ दिया है। ठीक है, और इसके बाद में हमने यहाँ पर बैटरी लगाई, तो क्या होगा, जैसे ही हम लोग बैटरी बैटरी लगाएंगे तैसे ये दोनों रिले एक साथ ऑन होगा। ठीक है, एक साथ ऑन होने से फायदा क्या है हमारा, ठीक है, देखो एक चीज, अभी ये दोनों एक साथ ऑन हो रहा है, बस इतना समझो, अभी वो सब हटा दिया सर्किट। ठीक है, मैंने एक सिग्नल दिया, यहाँ से कोई एक सिग्नल है, एक सिग्नल से दोनों एक साथ ऑन हो रहे हैं। ठीक है, ये ग्राउंड यहाँ पर भी है, ग्राउंड यहाँ पर भी है, सिग्नल दिया, सिग्नल से ये भी रिले ऑन हो गया, ये भी रिले ऑन हो गया। ठीक है, इधर मैंने क्या लगाया है, एस एस आर लगाया है, एस एस आर लगाया है। ठीक है, इधर मैंने क्या लगाया है, ई एम आर लगाया है। क्या लगाया है, ई एम आर लगाया है, ई एम आर लगाया है। ठीक है, अब देखना ध्यान से। तो अभी मैंने बोला था कि जो एस एस आर होता है वो उसकी स्विचिंग जो होती है वो फास्ट होती है। ठीक है, अभी देखो ध्यान से, मैंने क्या किया कि लोड को भी पैरेलली कर दिया है। ठीक है, लोड को भी पैरेलली कर दिया है, लोड को भी पैरेलल करना है। ठीक है, लोड कैसे पैरेलल होगा, लोड को पैरेलल करने के लिए इस वाले टर्मिनल को इस वाले टर्मिनल के साथ आपस में जोड़ दो। ठीक है, इस वाले टर्मिनल को इस वाले टर्मिनल से जोड़ दो, तो ये हमारे पास दो टर्मिनल मिल गए। अब ये दोनों पैरेलल हो गए। ठीक है, यहाँ पर मैंने लोड लगा दिया, अबे लोड, ठीक है, चलो लोड लग गया, लोड लग गया। यहाँ पर मैंने दो क्या लिख दिया, ठीक है, लोड लग गया, 220 लिखना था, ठीक है, बढ़िया, लोड लग गया। लोड लगने पर क्या हुआ कि ये दोनों पैरेलली में है, ठीक है, दोनों पैरेलल का मतलब हो गया कि ये कुछ इस तरीके से सर्किट बना हुआ है कि जैसे मान लो कि ये इधर एक लोड है, सिंप्लीफाइड सर्किट बता रहा हूँ मैं, ये एक लोड है, इसको ऑन करने के लिए, इसको ऑन करने करने के लिए एक स्विच ये है, एक स्विच ये है, ठीक है, ऐसा। किसी को कोई कंफ्यूजन हो पूछ सकता है, ठीक है। तो पैरेलल लगा हुआ है, जैसे ही मैंने ऑन किया, ये इधर एस वाला है, इधर ई वाला लिख दे रहा हूँ मैं केवल, ये एस एस आर है, ये ई एम आर है। तो जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा तो दोनों ही ऑन हो गए, ऑन दोनों ही होंगे। लेकिन जैसा कि मैंने अभी पहले बताया है, एस एस आर जो होता है वो फास्ट होता है as compare to E M R. Electro electromagnetic mechanical relay जो होता है वो थोड़ा सा स्लो होता है, क्योंकि उसमें फिजिकल कॉन्टेक्ट होते हैं और पहले क्योंकि उसमें करंट जाएगी, करंट जाने से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के कारण कॉन्टेक्ट में आएगा, कॉन्टेक्ट से वो नीचे आएगा, फिर वो उसको पुश करेगा तो जाकर वो ऑन होगा। तो इतना सब काम होने से पहले ही उसके पहले ही ऑन हो जाएगा एस एस आर। तो जैसे ही एस एस आर ये ऑन होगा तो सारी करंट इसके थ्रू ये आ जाएगी, मोटर तो ऑन हो जाएगा, ठीक है, उसके थोड़ी देर बाद ये भी ऑन हो जाएगा, ठीक है। अभी क्या होगा, करंट भी डिस्ट्रीब्यूट हो गई है हमारी और दोनों हमारे रिले भी ऑन हो गए हैं, ठीक है। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ हमारा, क्यों हम दो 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 रिले लगा रहे हैं एक साथ, हाइब्रिड रिले क्यों बना रहे हैं हम लोग? ये ऐसा इसलिए बना रहे हैं क्योंकि जब हम लोग हाई लोड हाई लोड को जब आप ऑपरेट करते हैं तब उसमें कुछ स्पार्क आता है, आर्क आता है। तुम लोग ने देखा होगा जब हम लोग पावर प्लग लगाते हैं कभी-कभी हाथ से, जो छिले हुए तार होते हैं इसमें, तो एक स्पार्किंग होती है। तो उस स्पार्किंग से बचने के लिए हम लोग ऐसा रिले लगाते हैं जहाँ पर हम लोग के पास में 500 वोल्ट, 600 वोल्ट के, हज़ार हज़ार वोल्ट तक के ऑपरेशंस करने होते हैं, वहाँ पर स्पार्किंग बहुत तेज़ होती है। इतना तेज़ स्पार्किंग होता है कि वो सॉकेट जो होता है या रिले जो होता है वो जल जाता है। तो उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हाइब्रिड रिले यूज़ करते हैं। सॉकेट हम लोग घर के सॉकेट को जला देते हैं तार घुसा घुसा के, इतनी स्पार्किंग कर करके, तो सोचो जब हज़ार वोल्ट होगा तब क्या हाल होगा। तो इसी वजह से हम लोग उस चीज़ को, उस चीज़ से जो है बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हाइब्रिड रिले यूज़ करते हैं। इसका भी यूज़ होता है, इंडस्ट्रियल में यूज़ होता है, अभी हम लोग के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। दूसरा आता है रीड रिले। रीड रिले क्या होता है? रीड रिले क्या होता है कि एक ये ग्लास की ट्यूब होती है रिले के अंदर में, ठीक है, ग्लास की ट्यूब होती है, होता उसमें भी वही चीज़ें हैं, कॉइल है इसमें, कॉइल लिपटी हुई है इसके अंदर में, ठीक है।
कॉइल लिपटी हुई है। जैसे ही मैंने क्या किया कि इसमें करंट फ्लो किया, जैसे ही मैंने इसमें पावर लगाई, यहाँ पर बैटरी लगाई, जैसे ही मैंने इसमें बैटरी लगाई, ठीक है, जैसे ही बैटरी लगाई तैसे ही इस कॉइल के अंदर में क्या हुआ, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुई। मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, इसमें ये कंडक्टर लगे हुए आयरन लगा होगा, तो क्या होगा, वो तुरंत ही इस चीज को, तुरंत ही इस चीज को ऑन करेगा, यहाँ पर इसको कनेक्ट कर देगा। जैसे ये कनेक्ट होगा तैसे ये हमारा टर्मिनल पर कुछ भी लगा होगा तो वो ऑपरेट हो जाएगा। ये हमारा होता है रीड रिले, ठीक है, इतना समझ में आ गया। एक और बचता है हमारा रीड रिले के बाद में, ये इधर, ठीक है, रीड रिले के बाद में हमारा आता है तीसरा थर्मल रिले, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए हैं, लेकिन पता होना चाहिए हम लोग को कि थर्मल रिले भी होता है। मैं गारंटीज बोलता हूँ कि 90% लोगों को नहीं पता होती हैं ये सारी रिलेज। रीड रिले के बारे में पता होगी, हाइब्रिड रिले और थर्मल रिले के बारे में बहुत कम लोगों को पता होगी, ठीक है। तो थर्मल रिले क्या होती है? थर्मल रिले में कुछ नहीं होता है। थर्मल रिले को हम लोग वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ हम लोग को हीटिंग की या फिर बहुत हाई करंट फ्लो कराना है, तो करंट जो फ्लो करता है तो हमारा, तो उसमें क्या होता है कि ज़्यादा करंट फ्लो के कारण, कारण जो है तार जो है उसमें गर्म होने लगता है, हीट आ जाने लगती है। उस हीट के कारण इतना ज़्यादा करंट ना फ्लो कर जाए कि वो तार जो है शॉर्ट सर्किट हो जाए, फायर मतलब लग जाए, तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए, ओवर करंट प्रोटेक्शन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है कि ये जो दिख रहा होगा आपको, ये ज़रा सा यहाँ पर, ये इस कलर का, ये क्या होता है कि ये दूसरा मटेरियल लगा हुआ, दूसरा मेटल लगा हुआ। इस मेटल की खास बात क्या होती है, इस मेटल का जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है वो बहुत डिफरेंट होता है एज कंपेयर टू this. तो वो उसको इस तरीके से बनाया जाता है कि जब हमारा हाई करंट फ्लो कर रही हो उसमें या हाई टेम्परेचर आता है तो उनका कोफिशिएंट कम होता है और वो क्या होता है, टेढ़े हो जाते हैं, मतलब गल जाते हैं, पहले ही गल जाते हैं। जैसा कि फ्यूज़ में होता है, जैसे फ्यूज़ लगाते हैं हम लोग तो फ्यूज़ में एक बीच में कंडक्टर लगा होता है, जब हाई करंट फ्लो करती है तो वो फ्यूज़ क्या होता है, जल जाता है। तो वो क्या करता है कि हमारे घर के प्रोटेक्शन को बचाता है। फ्यूज़ से याद आया कि अभी हम लोग काम कर रहे थे ऑफिस में, तो अचानक से क्या हुआ कि हम लोग एसी के साथ में कुछ प्रोजेक्ट्स बना रहे थे। उस प्रोजेक्ट्स में क्या हुआ कि शॉर्ट हो गई चीज़ें। शॉर्ट होते ही क्या हुआ, हम लोग बच गए। क्यों बच गए? क्योंकि फ्यूज़ जो लगा हुआ था उस फ्यूज़ ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया। हमारे पास में एक एक्सटेंशन, एक्सटेंशन था, एक्सटेंशन में एक फ्यूज़ लगा हुआ था और जिस पर हम लोग काम करते थे उसके पहले भी हम लोग ने एक प्रोटेक्शन का फ्यूज़ लगा रखा था, ठीक है। अचानक से गलती से क्या हुआ कि वो जो दोनों टर्मिनल था वो एक कैबिनेट के ऊपर गिर गया, एक कैबिनेट के ऊपर टच हो गया, तो दोनों आपस में शॉर्ट हो गया। शॉर्ट होते ही बहुत तेज़ी से कमरे की सारी लाइट बंद हो गई।
बंद हुई, लेकिन उसके बाद जस्ट बंद होते ही फ्यूज़ दोनों उड़ गए, दोनों फ्यूज़ उड़ गए। वापस लाइट ऑन हो गई ऑटोमेटिकली, ठीक है। फिर हम लोग ने चेक किया कि क्या हुआ, हम हम लोग को करंट भी नहीं लगा, तो इतना सेफ था, इतना बढ़िया था। तो फ्यूज भी बहुत अच्छा रोल प्ले करता है घरों में जहाँ पर शॉर्ट सर्किट्स होने के डर होते हैं। हमको घर में हमेशा फ्यूज लगाने चाहिए, अच्छे फ्यूज लगाने चाहिए। ऐसा नहीं है कि मोटे मोटे वायर बांध दिया फटाक दे तो फ्यूज ही नहीं लगा, उसमें काम ही नहीं करेगा, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये ज़रूरी होता है कि फ्यूज अच्छा हो और जो कि हाई करंट पर ट्रिप भी कर जाए। तो वैसा इसमें भी होता है, फ्यूज जैसा ही कुछ होता है, फ्यूज जैसे मटेरियल होते हैं। तो जैसे मैंने इसको पावर दिया, पावर देने पर ये कॉन्टेक्ट हो जाएगा। अब कॉन्टेक्ट होने के बाद में सर्किट चल रही है, सर्किट चल रही है। जैसे ही सर्किट, जैसे ही मान लीजिए कि करंट ओवर करंट आने लगा, ओवर करंट आते ही क्या होगा कि ये मटेरियल जो है गल जाएगा, गल जाएगा तो ये तुरंत नीचे आ जाएगा, कट जाएगा। तो जब ये कट जाएगा तो बाकी सर्किट हमारी सेव हो जाएगी, ठीक। तो ये होता है हमारा थर्मल रिले, जिसको हम लोग ओवरलोड रिले भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ओवरलोड प्रोटेक्शन में यूज होता है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो आज हम लोग का टारगेट यही था कि इतना बताना। अभी हम देखते हैं कि रिले एक्चुअल में रिले कैसे हम लोग मेज़र करते हैं और क्या-क्या होती हैं। देखो हमारे पास कुछ रिले हैं, ये देखिए, ये हमने रिले ले रखी है, ठीक है, ये देख रहे होंगे रिले, ठीक है, ये रिले है। इस रिले में देखो यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया कि पांच टर्मिनल होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांच टर्मिनल हो गए। ये देखो थोड़ा सा ऊपर वाला कॉमन टर्मिनल बोलते हैं इसको, कॉमन थोड़ा ऊपर है। ये दोनों कॉइल्स के टर्मिनल हो गए हमारे, और ये दोनों एन ओ एन सी हो गए, ठीक है। अब पता करते हैं कि एन ओ कौन सा है, एन सी कौन सा है, ठीक है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। इसमें लिखा नहीं होता है एन ओ एन सी कौन सा है, बहुत सारे में लिखा भी होता है कि एन ओ कौन सा है, एन सी कौन सा है। मल्टीमीटर चलाना हम लोग ने बताया था आप लोग को पिछले क्लासेस में, ठीक है। तो अभी मैंने क्या किया कि मल्टीमीटर को एक उस पर रखा है, कंटिन्यूटी मोड पर। कंटिन्यूटी मोड पर जब रखेंगे और इसको हम लोग आपस में टच कराएंगे तो ये क्या बोलेगा, ठीक है, आवाज़ आ रही होगी, तो ये बीप की आवाज़ दे रहा है, ठीक है, बीप की आवाज़ दे रहा है। अभी हमारे पास एक कंटिन्यूटी मोड पर आ गया है। तो देखते हैं हमने क्या बोला था, कॉमन वाला जो टर्मिनल होगा वो किससे कनेक्ट होगा, कॉमन वाला टर्मिनल जो होगा वो कनेक्ट किससे होगा, एनओ से। तो मैंने क्या किया है कि कॉमन टर्मिनल पर एक ये लगाया है, कॉमन टर्मिनल पर लगाया है इसको, ठीक है, उसके बाद में फिर इधर चेक करेंगे, नहीं, तो ये हमारा क्या हुआ, नॉर्मली ओपन एनओ टर्मिनल हो गया। दूसरे लगाएँगे, नहीं, ये यहाँ पर बीप आ रही है, तो ये हमारा हो गया नॉर्मली कनेक्टेड टर्मिनल। ठीक है, ये सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, तो इधर आ गई हमारी नॉर्मली कनेक्टेड टर्मिनल और ये वाला हमारा हो गया नॉर्मली ओपन। तो कॉमन ये है, अगर बीच वाला कॉमन है, इधर साइड में हमारा क्या हो गया नॉर्मली कनेक्टेड, और ये हो गया हमारा नॉर्मली ओपन। ठीक है, अब थोड़ा सर्किट बनाते हैं इसको कि ऑपरेट करते हैं कि ये कैसे काम करेगा ये। ठीक है, एक चीज़ और बताना था, ठीक है, एक चीज़ मुझे और बताना, ठीक है, क्या बताना था, ठीक है, अभी रिले को ऑपरेट करने के लिए मुझे, रिले को ऑपरेट करने के लिए मुझे कुछ चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं। ठीक है, क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं, जैसे कि मान लीजिए कि ये रिले है हमारा, तो रिले में क्या चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है, कोई भी रिले अगर हम लोग ऑपरेट कर रहे हैं तो ये पांच पिन है इसमें, ठीक है, सबको पता है पांच पिन है, ठीक है, ये के बीच में कॉइल लगा हुआ है। ठीक है, अब इस कॉइल की रेटिंग क्या है, ठीक है, कुछ रिले में ये पाँच वोल्ट पर चलता है ये, कुछ में ये बारह वोल्ट पर चलता है, ठीक है, कुछ रिले जो होती हैं वो चौबीस वोल्ट पर चलती हैं, ठीक है, कुछ फोर्टी एट वोल्ट पर भी चलती हैं। ठीक है, तो ये टाइप्स ऑफ रिले हैं। तो कौन सी रिले आपके पास में है, उसको किस वोल्ट पर ऑपरेट करना है, ठीक है, वो जानना ज़रूरी होता है। ठीक है, जैसे कि ये वाली रिले हमारी है बारह वोल्ट, ठीक है, तो ये हमारी रिले जो ऑपरेट होगी वो बारह वोल्ट सिग्नल पर ऑपरेट होगी। ठीक है, जब तक इसको बारह वोल्ट नहीं मिलेगा तब तक ये रिले ऑपरेट नहीं होगी। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा कि ये बारह वोल्ट हमको चाहिए होगा। ठीक है, बारह वोल्ट की पावर सप्लाई चाहिए, बारह वोल्ट को हम लोग ऑन करेंगे तो ये रिले ऑन हो जाएगी। ठीक है, अभी हम लोग एक सर्किट बनाने जा रहे हैं, वो सर्किट क्या है, वो सर्किट क्या करेंगे, मैं एक रिले बना, रिले पे पावर देने जा रहा हूँ। ये मैंने एक रिले लगाया है, ठीक है, इस रिले की कॉइल में मैंने क्या करूँगा, बारह वोल्ट कनेक्ट करूँगा।
ठीक है, और इसको ग्राउंड करूँगा। जैसे ही मैं इसको 12 वोल्ट कनेक्ट करूँगा, ग्राउंड करूँगा, तैसे ही ये क्या होगा, ऑन हो जाएगा। ऑन होते ही क्या होगा, तीन टर्मिनल इधर है हमारे, कॉमन वाला जो होगा वो नॉर्मली कनेक्टेड से, नॉर्मली ओपन से कनेक्ट हो जाएगा। तो मैं क्या करने वाला हूँ अभी, मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इधर मैं इधर नॉर्मली कनेक्टेड, नॉर्मली ओपन, मैं इधर नॉर्मली ओपन वाले पर एक रेजिस्टेंस लगाऊंगा वन के का, ठीक है, और एक एलईडी लगाने वाला हूँ, ठीक है। इधर मैं 12 वोल्ट देने वाला हूँ, इधर ग्राउंड करने वाला हूँ, ठीक है, और इधर हमको पहले 12 वोल्ट भी तो चाहिए होगा। एक रेजिस्टेंस लगाया है, रेजिस्टेंस के बाद में क्या किया मैंने, एलईडी लगाई, ठीक है, ये एलईडी है, ठीक है, और इधर पर क्या किया, 12 वोल्ट दे दिया, ठीक है, और इधर ग्राउंड कर दिया, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है? ये वन किलो का रेजिस्टेंस है। तो जब ये रिले ऑन होगा, पहले ये इससे कनेक्टेड होगा, जब पावर देंगे तो इससे कनेक्ट हो जाएगा। ये कॉमन है, ये नॉर्मली कनेक्टेड है, ये एनसी है, इससे कनेक्ट हो जाएगा। और जैसे इससे कनेक्ट होगा तैसे ये एलईडी ग्लो कर जाएगी, ठीक है, जो कोई पहले सर्किट। तो इसको बनाते हैं पहले। ये सर्किट हमको ये बताएगा कि हमारा जो है रिले ऑपरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ऑपरेट कर रहा है तो कैसे ऑपरेट कर रहा है, उसका एक डिमॉन्स्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर इसको चलते हैं आगे बढ़ते हैं, इसको सोल्डिंग वगैरह करते हैं। अरेंज चल रही है हम लोग की, तो मैं ये सर्किट बनाता हूँ, फिर बताता हूँ कि कैसे वर्क कर रहा है। सर्किट बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, कुछ चीज़ें जोड़नी पड़ेंगी। जैसे कि मैंने 12 वोल्ट जोड़ लिया डायरेक्टली अपने कॉइल को, ठीक है। मैं 12 वोल्ट जोड़ने जा रहा हूँ अपने कॉइल को।
ठीक है, और ये हमारी दोनों दोनों हो गई कॉइल्स में। अब इस कॉइल्स में भी जोड़ रहे हैं हम थोड़ा सा। अभी मैं इसको डायरेक्ट बारह वोल्ट नहीं दे रहा हूँ, अभी मैं पहले इसको नाइन वोल्ट से चलाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मोस्टली चढ़ जाएगा। पावर सप्लाई कनेक्ट करना पड़ेगा, अभी नहीं करने वाला हूँ। ठीक है, तो ये कॉइल्स पर लग गई हैं। कॉइल पर बनने के लिए मुझे एक एलईडी चाहिए होगा और एक रेजिस्टेंस चाहिए होगा, एक वन किलो ओम का रेजिस्टेंस और एक एलईडी। ठीक है, मिल गया। इसमें थोड़ा सा सोल्डरिंग लग देते हैं। तो एलईडी और रेजिस्टेंस को सीरीज में जोड़ लिया पहले। ठीक है, बढ़िया दिख रहा है, दिख रहा है ना। ठीक है, इतना करने के बाद में ये पॉजिटिव है, इसको मुझे देना है, और कॉमन को क्या करना है, किसी को भी कर सकते हो। चलो ठीक है, ये रेजिस्टेंस लगा दिया इसमें। रेजिस्टेंस लगाने के बाद में क्या किया मैंने, इसको ग्राउंड कर दिया।
ये वायर डिस्कनेक्ट हो गया है, इसको फिर से कनेक्ट करते हैं पहले। ठीक है, अभी ये कनेक्ट हो गया है प्रॉपरली। ठीक है, बढ़िया। अभी ये ग्राउंड से हमने एलईडी कनेक्ट कर दिया है और इसके कॉमन से वन किलो का रेजिस्टेंस लगाकर एलईडी से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, इसके नॉर्मली ओपन वाले टर्मिनल से इसको प्लस बारह वोल्ट देना है। ठीक है, तो एक छोटा सा मुझे वायर चाहिए होगा, छोटा वायर, छोटा वायर, ठीक है, छोटा वायर भी मिल गया मुझे। छोटा वायर मिल गया है तो इसको स्ट्रिप करके इसमें जोड़ना है। बस ध्यान रखना है, कोई इशू नहीं है। अगर गलत जोड़े होगे ना तो ऑन करने पर ऑफ हो जाएगी और ऑन करने पर ऑफ हो जाएगी और ऑफ करने पर ऑन रहेगी, बस इतना ही से इफेक्ट आएगा। इसको मैंने दे दिया बारह वोल्ट। ठीक है, बढ़िया। अब मैं इसमें देने जा रहा हूँ सप्लाई। ठीक है, बढ़िया। देखो अभी ये है, रिले ऑन होगी तो खट दे आवाज़ भी आ रही है इसमें, ध्यान देना। ठीक है, on off on on off. ठीक है, इस तरीके से ये रिले ऑन हो रही है। अब इसमें एक काम करते हैं ना, एक स्विच भी लगा देते हैं। स्विच लगाने के लिए क्या करना है, इसको निकालो यहाँ से, स्विच। ठीक है, स्विच की सोल्डरिंग हो गई है। अभी इसको कनेक्ट करना है इसमें। इसको कनेक्ट करने के लिए इसको स्टिप करो, इसको भी स्टिप करो, बढ़िया। ठीक है, ये दोनों स्टिप कर लिया मैंने। इसको जोड़ना है इसमें रिले के साथ में, साथ में जोड़ना है। ठीक है, तो ये स्विच लग गया है। स्विच लगाने का तरीका पहले जैसे मैंने बताया था वही होता है, सीरीज में सारी चीज़ें जुड़ती हैं। अभी स्विच को ऑन करेंगे तो ऑन हो गया, स्विच को ऑफ कर दिया, ऑफ। ठीक है, तो ये हमारा रिले का डेमोन्स्ट्रेशन हो गया। अभी हम लोग रिले के बारे में कुछ और चीज़ें सोचेंगे, देखेंगे कि रिले में हम लोग और क्या-क्या कर सकते हैं। कुछ चीज़ें और हैं जो वो इम्पोर्टेंट्स हैं, वो बताना ज़रूरी है हम लोग को, रिले के बारे में सीखना भी ज़रूरी है। अगली क्लास में हम लोग थोड़ा सा रिले के बारे में देखेंगे कि रिले में और क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो मैं बताने वाला हूँ, वो मैं बता दूंगा। फिर उसके बाद में हम लोग अगले क्लास में सीखने वाले हैं कि कैसे जो है, ठीक है, ये है हमारा अगले अगले का स्ट्रक्चर ये है। अगले बार में हम लोग सीखेंगे कि ओपेम्स क्या होते हैं, ओपेम्स कैसे काम करते हैं। बहुत डिटेल में ओपेम्स में नहीं जाने वाला हूँ, बट हाँ ओपेम्स आप लोग को चलाना सिखा दूंगा कि ओपेम्स चलता कैसा है। और एक दो चीज़ें और बताऊंगा रिले के बारे में। पहले रिले को मैंने अभी डायरेक्टली 12 वोल्ट देकर चलाया है, ठीक है। आप एक रिले को माइक्रो कंट्रोलर से कैसे चला सकते हो, माइक्रो माइक्रो कंट्रोलर माइक्रो कंट्रोलर से कैसे रिले को ऑपरेट करते हैं, ये भी बताऊँगा मैं, ठीक है। और एक रिले की सर्किट होती है, एक रिले जो होता है, जैसे मान लो कि हमारे पास 12 वोल्ट का रिले है, ठीक है, 12 वोल्ट के रिले को 5 वोल्ट के माइक्रो कंट्रोलर से कैसे चलाएँगे, ये भी एक इशू होता है, ठीक है। ये 5 वोल्ट का अगर माइक्रो कंट्रोलर है, 5 वोल्ट सिग्नल अप्लाई कर रहा है और ये 5 वोल्ट का रिले है तो नो डाउट ऑपरेट कर लेगा, लेकिन फिर भी इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, वो भी मैं बताऊंगा, डिस्कस करूंगा कि इसमें कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं और डायरेक्टली हम लोग क्यों नहीं रिले को माइक्रो कंट्रोलर से ऑन करते हैं, और डायरेक्टली नहीं ऑन करते हैं तो क्या चीज़ें यूज़ करते हैं जिससे है माइक्रो कंट्रोलर से रिले को ऑन ऑफ किया जा सके, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग दो तीन तीन चीज़ें सीखेंगे रिलेस के बारे में, और फिर एक रिले, रिले पे बेस्ड पर एक एसी लाइट को भी ऑन करेंगे कल अगले लेक्चर्स में, मतलब, ठीक है। वहाँ पर हम लोग एक बल्ब रखेंगे, उस बल्ब से हम लोग लाइट को, मेन लाइट, लाइट को ऑन ऑफ करेंगे, एज ए स्विच ऑन करेंगे। और कल मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा जिसमें हम लोग वाईफाई बेस वाईफाई स्विच बनाया है हम लोगों ने, उसमें भी रिले लगा हुआ है। दिखाना इसलिए ज़रूरी है कि उसमें भी रिले से चीज़ें ऑपरेट हो रही हैं, तो वो चीज़ कैसे आप फ़ोन से ऑन कर रहे हो, आप फ़ोन से सिग्नल भेज रहे हो, वो सिग्नल फ़ोन से रिसीव हो रहा है उसमें, और उसके बाद उसको ऑन भी कर रहा है, ठीक है, उसमें रिले लगे हुए हैं। तो ये भी डिस्कस करूंगा, फिर जो भी टाइम बचेगा उसमें हम लोग ओपेम्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए ठीक है, रखते हैं आज इतनी क्लास में, अगली बार फिर मिलते हैं हम लोग नए क्लास में। Okay, bye bye, good night.